मोदी विरोध करते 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 देश का विरोध करने लगे हैं, वो लोग कहते हैं। सरकार उस समय की सरकार अपराधी को बचाने के लिए ठेहुना गाड़ देता था। ये मोदी जी का है, इसलिए कहता है इसको उखाड़ के बाहर फेंको, उखाड़ के बाहर फेंको, उसको पते नहीं है। देश का कोई बोलने वाले हैं कि कौन जानता था कि सिंगौल क्या होता है और सिंगा सिंगौल को कहाँ रखा गया।
Bihar में डबल इंजन की सरकार है और नौ दिन में पांच पुल धराशायी हो गया। ये हम नहीं कर रहे हैं, तेजस्वी यादव सोशल मीडिया हैंडल पर पोस्ट करके कहते हैं कि देखिए Bihar में डबल इंजन की सरकार है, एनडीए की सरकार है, सुशासन बाबू कहे जाते हैं, लेकिन इन्हीं के सरकार में जो है लगातार पुल जो है धराशायी हो रही है। पिछले नौ दिन में पांच पुल धराशायी हुए हैं, सोशल मीडिया पर तेजस्वी यादव लेकर के सवाल कर रहे हैं।
वो जो सवाल करते हैं उनको कह दीजिए कि भाई इस सब पर आप ज़्यादा बयान नहीं दीजिए, आपको ज़्यादा बयान देने का हक नहीं है। क्यों कि ये किनका सुपुत्र है? आदरणीय श्री लालू प्रसाद यादव जी, जो हमारे यहाँ के मुख्यमंत्री रहे, इनके माता श्री श्रीमती राबड़ी देवी जो मुख्यमंत्री रहे, उनके कार्यकाल में ये पुल की क्या बात करते हैं। यहाँ रोड, नाला, सड़क, बिजली, पानी, शिक्षा, चिकित्सा, लॉ एंड ऑर्डर सब गिरा हुआ था उनके शासनकाल में।
उनके राज्य में।
उनके सुपुत्र बोल रहे हैं। और जब गिरा हुआ था तो सरकार उस समय की सरकार अपराधी को बचाने के लिए ठेहुना गाड़ देता था, एड़ी से चोटी एक कर देता था उसको अपराधी को बचाने के लिए। हम नहीं कह रहे हैं, अरे हम नहीं बात उन, उनका बात छोड़ दीजिए, ये हम नहीं कह रहे हैं, ये पूरा Bihar पूरा देश जानता है कि उस समय में ये लोग एड़ी से चोटी एक कर देते थे उनको बचाने के लिए।
वो तो कह रहे हैं कि अपराधी को संरक्षण आप लोग दे रहे हैं।
आज का एक समय है कि आज जो भी कोई गलत करेगा वो पकड़ा जाएगा, कोई माई कलाल उसे नहीं बचा सकता है। वो भ्रम में नहीं रहे कोई भी अपराधी, चूंकि कुछ लोग हैं जिनको अपराध करने का आदत इन लोग लगा दिए हुए थे, अभी तक भी वो कुछ लोग जो है आदतन वो अपराध करने का कोशिश करते हैं।
कौन लोग आदत लगाए थे?
अरे पूरा Bihar जानता है, छोड़िए मैं क्या कहूँगा,
हम्म।
तो सब लोग जानते हैं। तो अभी जो लोग अपराध करेंगे वो पकड़े जाएंगे और जेल जाएंगे, उन पर सजा होगा, उनके सजा को कोई माई का लाल नहीं काट सकता।
शीतकालीन सत्र संसद भवन में चल रहा था, लोगों को लेकर के भी बातें उठाई है उस पर।
सेंगोल के संबंध में आप कहना है, सेंगोल के संदर्भ में देखिए, वो ये वो लोग बात करते हैं जो लोग मोदी विरोध करते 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 देश का विरोध करने लगे हैं, वो लोग कहते हैं। उन लोगों को लगा कि शायद ये मोदी जी का ये है, ये मोदी जी का है, इतिहास पढ़वे नहीं किया आ कह दिया कि ये मोदी जी का है, इसलिए कहता है इसको उखाड़ के बाहर फेंको, उखाड़ के बाहर फेंको। उसको पते नहीं है कि जिस, जिस गुलाम भारत में हमारे पूर्वज देश की आज़ादी के लिए ढाई सौ साल तक तरह तरह का यातना सहे और आज़ादी में दस लाख से अधिक पूर्वज कुर्बानी दिए, बंटवारा में इससे भी दोगुना। और जब अंग्रेज जाने लगे तो सेंगोल को पंडित जवाहरलाल नेहरू के हाथ में सौंपे आज़ादी के प्रतीक। तो इस इतिहास को वो लोग भूल गए, भूल नहीं गए, पढ़वे नहीं किए। इन लोगों को लगा कि ये तो मोदी जी का है, तो मोदी जी के नाम के कारण ही लोग कहते हैं उखाड़ के बाहर फेंको। अरे मेरे आज़ादी के प्रतीक है। मैंने बोला कि भाई बेटी का जब विवाह होता है गांव में तो जिस किया में सिंदूर रखा होता है और जिस किया से उसके मांग में सिंदूर भरा जाता है, उस पहली बार जो सिंदूर भरा जाता है उस किया को बेटी जीवन भर सहेज कर रखती है। एक बेटी के विवाह में जो सिंदूर दान होता है उस किया को संभाल कर रखा जाता है। तो फिर देश की आज़ादी में जो सिंगोल सौंपा गया था अंग्रेज के द्वारा पंडित जवाहरलाल नेहरू के हाथों में, उसी समय में उनकी जिम्मेवारी थी कि सदन में एक उचित स्थान बनाकर उसको सौंपे। देश का कोई बोलने वाले हैं कि कौन जानता था कि सेंगोल क्या होता है और सिंगा-, सेंगोल को कहां रखा गया, ये लोग छोड़ दिए। लेकिन दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता, गरीबों के मसीहा, भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री युग पुरुष नरेंद्र भाई मोदी आते हैं तो उस सेंगोल को सहेजा हुआ, वो रखा हुआ सेंगोल को ऐसे जगह स्थापित करते हैं, पूरा देश गौरवान्वित होता है। और उस सेंगोल के सम्मान में हर कुछ कुर्बानी देने के लिए लोग तैयार रहेंगे। आज ये लोग कौन लोग जो कुर्सी पकड़ है, केवल कुर्सी की सुरक्षा का बात करेंगे, केवल अपने परिवार की सुरक्षा का बात करेंगे। ये लोग को लगा कि शायद ये मोदी जी का है, बाहर फेंको, बाहर फेंको, बाहर फेंको, चिल्लाने लगा। इसलिए उन लोगों को कहिए थोड़ा सा इतिहास पढ़े, कुर्सी का भाई चिंता करते हो अपने कुर्सी का, तो देश के इतिहास को भी याद करो।
चलिए, अगर कुर्सी का चिंता करते हैं तो दो देश का इतिहास का भी चिंता करें। सेंगोल को लेकर के जिस तरह से सदन में बातें उठाई गई थी, उसके बाद अगर बात करें Bihar में पुल लगातार जो तो इन्होंने साफ तौर पर कहा कि तेजस्वी यादव वही लालू यादव के पुत्र है ना, जिनके समय में पुल क्या सड़क नाला जो है वो सब भ्रष्टाचार के शिकार हो जाते थे और भ्रष्टाचारियों को संरक्षण उस समय में दिया जाता था। हमने तमाम मुद्दों पर इनसे बातचीत किया है। फिलहाल आपकी अपनी प्रतिक्रिया नीचे कमेंट बॉक्स में रखिएगा। देख रहे थे Sach Talks, मेरा नाम।